हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं अभय कुमार शुक्ला आप सभी का अपना चैनल एस ट्वेंटी फोर में स्वागत करता हूं। और जैसा कि आज RRB NTPC की लास्ट डेट है, ट्वेंटी तक फॉर्म सबमिट करने का लास्ट डेट था। तो आज के बाद आप फॉर्म में मॉडिफिकेशन का एक लिंक आएगा। क्या है मॉडिफिकेशन की प्रोसेस? वैसे लोग जैसे काफ़ी बार ऐसा होता है कि चाहे वो फर्स्ट टाइम हो या एक्सपीरियंस होल्डर हो, कोई भी हो, सबसे गलती हो सकती है। तो railway के द्वारा ऐसा आप सभी को अपॉर्चुनिटी दिया जाता है जिसमें कि आप अपने फॉर्म में मॉडिफाई कर सकते हैं। मॉडिफाई में क्या-क्या चीज़ मॉडिफाई कर सकते हैं, ये सभी भी है कि बाई प्रोसेस आप किस किन किन चीज़ों को मॉडिफाई कर सकते हैं, क्या है फॉर्म रिजेक्शन का आधार, फॉर्म को रिजेक्ट किस आधार पर किया जाएगा, इन सभी बातों को आगे वीडियो में कंटिन्यू बात किया जाएगा, तो आप लास्ट तक बने रहें। उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, वीडियो अच्छा लगे तो अपने दोस्तों से शेयर जरूर कीजिएगा। अगर आप RRB NTPC 2024 की तैयारी कर रहे हैं तो जैसा कि अभी आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, आ, किरण पब्लिकेशन के द्वारा सी बी टी वन जो कि विगत वर्षों में railway के द्वारा कंडक्ट किया गया था टी सी एस के द्वारा, उसके सभी प्रश्नों का व्याख्या अच्छे वे में इसमें दिया गया है। और साथ ही साथ इसका एक और खूबी है कि यह पार्ट बाई पार्ट, जिसमें mathematics, reasoning and G K G S का अलग संकलन, विगत वर्षों में जितने भी railway के एग्जाम हुए हैं उनके सभी प्रश्नों का व्याख्या सहित इसमें दिया गया है पार्ट बाई पार्ट में। तो यह काफ़ी हेल्पफुल रहेगा आपको railway के लिए। इसे आप अपने नियरेस्ट बुक स्टॉल से परचेज कर सकते हैं, साथ ही साथ इसे आप ऑनलाइन प्लेटफॉर्म से भी मंगा सकते हैं। देखिए RRB NTPC, तो इसमें क्या है कि ntpc में जो आपने फॉर्म डाला अभी तक, railway आपको एक मौका देती है कि बहुत लोग ऐसे हैं जो फॉर्म फिल किए, उसमें हो सकता है कि उनसे कुछ त्रुटि हो गया हो, या कुछ लोग साइबर से फॉर्म फिल कराए तो वहाँ भी कुछ त्रुटि हो सकता है। तो railway इसमें आपको एक बार मॉडिफिकेशन का मौका देती है कि आप अपने फॉर्म को मॉडिफाई कर सकते हैं। अब उस मॉडिफाई में क्या-क्या कर सकते हैं, बहुत लोगों का एक क्वेरी था कि क्या सर मैं अपना जोन चेंज कर सकता हूँ अभी मॉडिफाई में, और क्या-क्या कर सकता हूँ। तो देखिए मॉडिफिकेशन में सबसे पहली बात कि जो सबसे इम्पोर्टेंट है कि पहला जो पोर्शन, जैसे कि अभी आप स्क्रीन पे देख रहे हैं कि आपका जो क्रिएट एन अकाउंट जो आपने किया है उसमें आप क्या-क्या मॉडिफाई कर सकते हैं, क्या-क्या नहीं कर सकते हैं। तो जैसे उसमें सबसे पहले बात कि आप मोबाइल नंबर नहीं चेंज कर सकते हैं, ईमेल आईडी एक बार जो आपने डाला अभी नहीं चेंज कर सकते हैं, उसका भी चेंज करने का प्रोसेस है आगे है, बट अभी नहीं कर सकते हैं, वो डीबी वगैरह के समय में कुछ होता है। बाकी अगर आपने जो जोन सेलेक्ट किया उस जोन को भी आप चेंज नहीं कर सकते हैं। तो चेंज क्या कीजिएगा, तो चेंज देखिए सबसे मेन चीज़ है, आपने जो पोस्ट प्रेफरेंस चेंज डाला है, हो सकता है बहुत लोग हैं जो कि पोस्ट प्रेफरेंस अभी लग रहा होगा कि नहीं हमने चाह रहा था हमको पहले C C T triple C T S डालने के लिए, उसके बाद जे डबल ए, उसके बाद एस एम, या किसी को पसंद है कि पहले मैं एस एम डालता है या पहले जे डबल ए डालता है। तो इस प्रेफरेंस को आप इधर उधर कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं मॉडिफिकेशन चार्ज के साथ। जो मॉडिफाई का चार्ज लगेगा ढाई सौ रुपया, जो कि रिफंडेबल नहीं होगा। आप जितना बार मन करे आप चेंज कर सकते हैं, कोई समस्या नहीं है जब तक उसका मॉडिफिकेशन का डेट निश्चित है। ठीक है, अब देखिए होता क्या है कि एक तो हो गया कि आप अपने पोस्ट प्रेफरेंस को चेंज कर सकते हैं। दूसरा कि अगर आप, सबसे मेन चीज़, अगर आपकी फ़ोटो ब्लर है या सिग्नेचर ब्लर है या ऐसा लग रहा है कि नहीं मेरा सिग्नेचर सही नहीं है, हमको चेंज करना चाहिए इसको, तो उसको चेंज कर दिया, डायमेंशन में नहीं है या सही नहीं है तो आप फोटो या सिग्नेचर को चेंज कर सकते हैं अगर ऐसा लग रहा है तो। इसके लिए आपको मैं एक सजेशन दूंगा कि आप अपने पीडीएफ को ज़रूर चेक कीजिए, जो आपने पीडीएफ डाउनलोड किया है या जो पीडीएफ आपको साइबर वाले दिए हैं या जो आपके पास है, उसमें एकदम ऐसा नहीं है कि अगर आप सोच रहे हैं कि मैं बहुत, मेरा तो एक्सपीरियंस है नहीं कुछ गलत हुआ, ऐसा नहीं होता है। सभी से हो सकता है, हमसे भी हो सकता है, आपसे भी हो सकता है, किसी से हो सकता है। तो एक बार आप अपने प्रेफरेंस को ज़रूर देखिए कि अगर आपको लगता है अभी भी मौका है आपके पास, ढाई सौ रुपया लगेगा, तो वहाँ से प्रेफरेंस चेंज कर सकते हैं। आपकी अपनी कैटेगरी भी चेंज हो सकती है। अब कैटेगरी में देखिए, कुछ लोग बोलेगा कि you are OBC, अगर मान लीजिए आपने ओबीसी डाला है तो क्या you are, ऐसा नहीं। अगर आप एक्स सर्विसमैन से फॉर्म फिल किए हैं और आप चाहते हैं कि नहीं हम एक्स सर्विसमैन से नहीं फिल करना चाहते हैं, हम अपने category OBC, SC, ST, UR में जाना चाहते हैं, ईडब्ल्यूएस, तो आपको यह मौका railway देती है कि आप अपना एक मॉडिफाई करके इसको चेंज कर सकते हैं, जैसा कि अभी आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। एक्स सर्विसमैन से इसमें जाने के लिए तो कैटेगरी भी आप चेंज कर सकते हैं। रही बात आगे की कि आप पहली बात फोटो ब्लर वाला चेंज कर सकते हैं, ये वाला कर सकते हैं कैटेगरी, और तीसरा प्रेफरेंस, इतने चीज़ को आप चेंज कर सकते हैं। आपकी सर्टिफिकेट जो है वो अब चेंज नहीं होगी जो आपने अपलोड कर दिया है, ठीक है ना। बाकी कुछ चेंज नहीं होगा, नाम वगैरह कुछ नहीं। अब जो भी मौका मिलेगा डीवी के समय मिलेगा, उस समय क्या करना होगा उसके बाद डीवी के समय किया जाएगा। अब देखिए फॉर्म रिजेक्शन का क्या आधार है, मैंने बोला था कि फॉर्म रिजेक्ट भी हो, अब इसके बाद फॉर्म रिजेक्शन होगा। वैसे लोग जो कि बहुत लोग ऐसे हैं जो कि फ्रॉड टाइप से डाल देंगे फॉर्म को, जिसमें आप गलत सर्टिफिकेट डाल दिया या आपने ब्लर फोटो डाल दिया, ब्लर सिग्नेचर डाल दिया, तो इसे आपके फॉर्म को रिजेक्ट किया जा सकता है। कोई भी जैसे आधार ऑथेंटिक, आधार को अपडेट किया गया था, आधार से कनेक्ट किया गया था, तो अब तो लगभग सब सही है, लेकिन अगर आपने सर्टिफिकेट गलत डाला या जो कि ट्रेस करने पे अगर गलत पाया गया तो आपके फॉर्म को रिजेक्ट कर दिया जा सकता है, रिजेक्ट कर दिया जाएगा, ठीक है। इन सभी बातों पे आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाए। हाँ, अगर आप मॉडिफाई किए हैं, कुछ लोग का ये भी सोचना है कि कुछ लोग आपको बोलेंगे कि अगर आपने मॉडिफाई किया, मान लीजिए बीच में मॉडिफाई कर रहे हैं और बीच में आपने पेमेंट नहीं किया, लास्ट में मॉडिफाई करने के बाद पेमेंट करके सक्सेसफुल करके सेव करने के बाद ही आपका मॉडिफिकेशन माना जाएगा। अगर आप उस समय तक पैसा नहीं पे कर रहे हैं जब तक मॉडिफिकेशन चार्ज, तो ऐसा नहीं होगा कि आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा, नहीं, आपका फॉर्म पुनः पुरानी स्थिति में ही रहेगा, जैसे कि पहले जो था उसी स्थिति में रहेगा, आपको मॉडिफाई नहीं माना जाएगा और रिजेक्ट भी नहीं होगा, ठीक है। तो आप जब भी मॉडिफाई करें तो उसको या तो पूर्ण रूप से सबमिट कर दें मॉडिफिकेशन चार्ज के साथ, आ नहीं तो अपना सेव एंड नेक्स्ट करके लॉग आउट कर दें, ठीक है। तो नहीं अगर कर रहे हैं तो, लेकिन अगर मॉडिफाई कर रहे हैं तो फाइनल तक कीजिए। इस तरह से इसको ध्यान दीजिए। और लगभग लोग हैं उनको मेरा एक सजेशन रहेगा कि आप अपने पीडीएफ को ज़रूर एक बार मिलाइए, हो सकता है कहीं ना कहीं एरर होता है, तो उसको अगर ऐसा है, अगर अपने प्रेफरेंस को भी चेंज करना है तो आप लोग एक बार ज़रूर कीजिए।
मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी से देखते हैं कि नेक्स्ट वीडियो में क्या सैलरी वाला जो सीरीज था उसको प्रयास कर रहे हैं उसको आने के लिए, या कुछ लोग से बात भी आपको कराएंगे। सीबीटी वन का जो एक प्लानिंग है कैसे इसको शुरू किया जाए, एग्जाम से पहले एक रणनीति कैसे बनाई जाए, इस पे भी आप सभी से डिटेल चर्चा होगी कुछ लोगों के साथ। तो आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you. और वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक जरूर कीजिए, अपने दोस्तों से शेयर जरूर कीजिए। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं आपसे, thank you, जय हिंद, जय भारत।